नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित चौधरी और Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आजकल हमारी एक सीरीज चल रही है जिसमें हम दुनिया भर के महान philosophers, mathematicians, scientist and political thinkers की Biography को रिव्यू कर रहे हैं। उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Father of History यानी इतिहास के पिता कहे जाने वाले herodotus की जीवनी और उनके योगदान के बारे में। herodotus कौन थे, इनको Father of History क्यों कहा जाता है, इनका इतिहास लिखने का तरीका क्या था, इनके क्रिटिसिज्म क्या हैं, इन सभी चीज़ों के ऊपर हम डिटेल में बात करेंगे। तो herodotus सबसे पहले तो कौन थे, इसके ऊपर अगर आपको बहुत ही ब्रीफली बताना हो तो आप क्या कहेंगे, एक ग्रीक राइटर, Geographer और हिस्टोरियंस थे जिनको पहला हिस्टोरियन होने का दर्जा दिया जाता है। और ऐसा क्यों किया जाता है? ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि इन्होंने एक किताब लिखी थी लगभग 425 बीसी में और उस किताब का नाम था the histories. The histories जो किताब है, हिस्ट्रीज जो शब्द है वो बना है द हिस्ट्री ग्रीक वर्ड से, जिसका मतलब होता है इंक्वायरी। तो ये जो आज आप हिस्ट्री पढ़ते हैं, हिस्ट्री जो सब्जेक्ट है जिसको आप इतिहास बोलते हैं हिंदी में, ये शब्द बना है हिस्ट्री से, जिसका मतलब इंक्वायरी होता है। ये किताब किसके ऊपर बेस्ड थी? ये बेस्ड थी ग्रेको पर्शियन वॉर के ऊपर। ग्रेको पर्शियन वॉर्स कौन से हैं? देखिए, आपने एक मूवी देखी होगी 300, आप सभी ने शायद लगभग बहुत सारे लोगों ने देखी होगी, बहुत मशहूर मूवी है, जिसमें ये जो स्पार्टन राजा जो हैं ये लड़ाई लड़ते हैं किसके खिलाफ? पर्शियन अंपायर के खिलाफ। 300 लोगों की ये जो बहादुर फौज है ये एक बहुत बड़े साम्राज्य की पर्शियन अंपायर की फौज से लड़ते हैं। तो उसमें जो कहानियाँ दिखाई गई हैं, जो उसमें नैरेटिव दिखाया गया है कि ग्रीक अंपायर को बहुत ही पॉजिटिवली दिखाया गया है, पर्शियन अंपायर को बहुत ही बारबेरियन दिखाया गया है, बहुत ही हिंसक दिखाया गया है, इविल अंपायर की तरह इसको दिखाया गया है जक्सीस को, और ये सब चीज़ें जो दिखाई गई हैं, ये जो कहानियाँ और ये जो इतिहास का जो वर्णन है ये इसी किताब में मिलता है। ये जो किताब लिखी गई थी herodotus के द्वारा। तो उस समय का मैं पहले आपको मैप दिखा दूँ। ये पर्शियन अंपायर हुआ करता था जो बहुत बड़ा अंपायर हुआ करता था उस समय, पूरे एशिया और यहाँ यूरोप तक ये फैला हुआ साम्राज्य था। ये पर्शियन अंपायर और दूसरी तरफ ये पुराना जो ग्रीक अंपायर था, इसके बीच में बहुत लंबे समय तक वॉर चले हैं, जिनको हम ग्रेको पर्शियन वॉर कहते हैं। इनके ऊपर हम सेपरेटली वीडियो बना लेंगे, क्या था, किस तरीके से ये वॉर हुए, कौन-कौन राजा थे, क्या-क्या कहानियाँ हैं जिसके ऊपर इन्होंने अपनी किताब लिखी है। तो ये किताब लिखी, लेकिन बात यह है कि Father of History क्यों कहा जाता है? इससे पहले क्या किसी हिस्टोरियन से ऐसी किताबें नहीं लिखी? तो इसका जवाब है जी हाँ, ऐसा ही है कि पहले कोई ऐसा व्यक्ति नहीं हुआ, कोई ऐसा बड़ा हिस्टोरियन नहीं हुआ जिसने चीज़ों को इस तरीके से लिखा हो। पास्ट का लिखने का एक तरीका होता है, हिस्ट्री को लिखने का तरीका है कि जैसे कोई भी इवेंट हुआ जैसे कि ये वॉर हुआ तो इस वॉर के होने के पहले का बैकग्राउंड क्या रहा, वॉर के दौरान कौन-कौन से बैटल लड़े गए, किस किस योद्धा ने कहाँ कहाँ लड़ाइयाँ लड़ी, कौन कौन सी सेनाएं आपस में लड़ी, वहाँ की जियोग्राफी क्या रही, वहाँ का समाज कैसा रहा और इस इवेंट के बाद इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या रहे, इसके परिणाम क्या रहे। इस तरीके से सिस्टमेटिक तरीके से चीज़ों को कोई लिखने वाला व्यक्ति नहीं था पहले, herodotus से पहले। तो herodotus ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने चीज़ों को इस तरीके से सिस्टमेटिक तरीके से, ऑर्गेनाइज तरीके से चीज़ों को लिखा। लेकिन उसके बावजूद भी इनको इतिहास का पिता होने का जो दर्जा दिया जाता है उस पर कई लोग सवाल उठाते हैं, कहते हैं कि इनका जो इतिहास लिखने का तरीका था वो काफ़ी बायस था, ये काफ़ी ग्रीक अंपायर की तरफ झुके हुए थे, जो कि एक जो न्यूट्रल हिस्टोरियन है उसके लिए सही नहीं है। इन्होंने पर्शियन अंपायर को काफ़ी बारबेरियन बताया है, पर्शियन अंपायर को इन्होंने काफ़ी नेगेटिवली पेंट किया है और उसके अलावा भी इनके इतिहास लिखने के तरीके में काफ़ी सारे सवाल उत्पन्न होते हैं, उनके बारे में भी हम बात करेंगे। तो बात यह है कि herodotus ने चीज़ों को लिखने का तरीका ज़रूर लोगों को सिखाया, भले ही उनके इतिहास लिखने के तरीके के ऊपर सवाल उठे हों कि उन्होंने जो चीज़ें लिखी वो बायस्ड हैं या अनबायस्ड हैं, वो एक अलग बात है, लेकिन पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने चीज़ों को सिस्टमेटिक तरीके से ज़रूर लिखा, ये बात है। तो इसलिए इसीलिए कहा जाता है कि 2500 साल पहले उन्होंने जब इतिहास को इस तरीके से लिखा तो उन्होंने इतिहास की एक तरीके से नींव रख दी थी। और काफ़ी सारी कहानियाँ जो हैं इन्होंने जो लिखी हैं उस इतिहास में, उसके ऊपर काफ़ी सारी हॉलीवुड मूवीज़ भी बनी हुई हैं, आपने देखी भी होंगी। तो इनके जन्म के ऊपर बात करते हैं, इनकी जन्म से इनकी डेथ तक की बात करते हैं और इन्होंने इतिहास की जो जर्नी जो हमें बताई है वो कैसे डेवलप हुई उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। इनका जन्म लगभग चार सौ पचासी बीसी के अराउंड हुआ था, ग्रीक सिटी हेलिनिकास हेलिनाकासस के पास। हेलिनाकासस जो है मैं आपको मैप में फिर से दिखाता हूँ, ये है हेलियाकासस, यहाँ पे इनका जन्म हुआ था। तो ये एज पे आ जाते हैं, एक तरफ पर्शियन अंपायर है और दूसरी तरफ यहाँ पे ये एज आ जाता है आपके पास, एक तरह से किनारे पे आ जाते थे यूनानी साम्राज्य के, जिसको हम ग्रीक अंपायर कहते हैं, उसके किनारे पे थे। उसके बाद यहाँ पे ये रहे और एशिया माइनर इसी को कहा जाता है। ये ग्रीक अंपायर जो आपको पुराना दिख रहा है आज के समय, इधर टर्की वाला इलाका और ये जो इलाका इसको एशिया माइनर कहते हैं, आज के हिसाब से बोल रहा हूँ, तो उस समय पर्शियन अंपायर का हिस्सा हो गया था ये। तो यहाँ पे ये एक इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सेंटर भी हुआ करता था और ये अच्छी खासी वेल्दी परिवार में इनका जन्म हुआ था। इनके जो माता-पिता थे उनका एक तरीके से काफ़ी इन्फ्लुएंस भी था, पॉलिटिक्स में भी उनके कनेक्शन थे, ये सब चीज़ें थी। और मर्चेंट फैमिली थी इनकी, यहाँ पे इनका जन्म होता है। ये आप और मैप इसको डिटेल में देख सकते हैं कौन-कौन सी सिटीज़ यहाँ पे हैं। ये समोस है जहाँ पे पाइथागोरस का जन्म हुआ, इवन आगे चल के ये भी समोस में जाके शिफ्ट हो जाएंगे। और यहाँ पे आपको काफ़ी सारी जगहें दिख रही हैं, बहुत सारी जगहों पे herodotus ने भ्रमण किया है। और मैं काफ़ी सारे पहले के जो फिलोसोफर्स हैं उनके समय भी इनका आपको इतिहास बता चुका हूँ। ग्रीक साम्राज्य है, यहाँ पे बड़े-बड़े फिलोसोफर हुए हैं जिनकी हमने Biography भी करी है, जैसे सोक्रेटिस, प्लेटो, एरिस्टोटल, इन लोगों के बारे में हमने पढ़ा है। पाइथागोरस हैं, यूक्लिड हैं, यूलर हैं, ये बहुत बड़े-बड़े मैथमेटिशियंस और फिलोसोफर हुए हैं वहाँ पे।
तो लगभग छठी शताब्दी बीसी में ये जो ग्रीक अंपायर है इसके पैरेलल ही जो पर्शियन अंपायर है वो काफ़ी पावरफुल हो चुका था। पर्शियन अंपायर जो है उस समय एक बहुत ही बड़े तानाशाह लेडेगाइन लिगडेमिस के द्वारा रूल किया जा रहा था। ये मैं नाम अगर सही से प्रोनाउंस नहीं करूँ तो माफ़ कीजिएगा। लिगडेमिस जो है इसकी फैमिली को herodotus की फैमिली ने काफ़ी एक तरीके से अपोज किया, इसके रूल को। बेसिकली लिगडेमिस का जो टायरेंट रूल था उसको इन्होंने विरोध किया, उसका विरोध किया तो ऑब्वियसली जो राजा है उसने इनको एग्जाइल पे भेज दिया। कहाँ पे भेज दिया? समोस में भेज दिया। समोस कहाँ है? अभी मैंने आपको मैप में दिखाया था, यहाँ से समोस में इनको भेज दिया, एग्जाइल पे भेज दिया, क्योंकि ये उनके लिए दिक्कतें पैदा कर रहे थे। herodotus की जो फैमिली है वो राजा के लिए दिक्कतें पैदा कर रही थी। तो उसके बाद ये एक बार के लिए समोस चले जाते हैं, लेकिन बाद में जब नौजवान होते हैं तो उस समय वापस आते हैं अपनी जगह पे, अपने पैतृक प्लेस पे आते हैं और यहाँ पे आके ये एंटी पर्शियन रिबेलियंस में शामिल हो जाते हैं। पर्शिया के विरोध करते हैं, बहुत बार करते हैं, लेकिन इनका विद्रोह ज़्यादा चलता नहीं है। वापस इनको यहाँ से निकलना पड़ता है और उसके बाद इनकी जर्नी स्टार्ट होती है एज ए राइटर। तो ये पुराना एंशियंट ग्रीस था 750 बीसी में, उस समय इतना पावरफुल नहीं हुआ था पर्शियन एम्पायर। तो उस समय आपको ये दिख रहा है मिलेटस है, हमने मिलेट एक्लोइड के टाइम पे बात की थी मिलेटस की, तो उस समय यहाँ पे लगभग इनका बाद में जन्म होता है। तो पुराना ग्रीस था ये, यहाँ पे ग्रीस है। बाद में आगे चलेंगे जब मैसिडोनिया का राजा अलेक्जेंडर द ग्रेट आता है तो वो एक और ही बड़ा साम्राज्य यूनान का बन जाता है। उस समय तो वो पर्शिया वर्शिया सबको ही हरा देता है। तो ये इनके बीच में एक काफ़ी लंबे अरसे तक यहाँ पे लड़ाई चलती रहती है। अगर हम बात करें कि जो 300 मूवी में लड़ाई चलती है वो तो इस स्पार्टा और इस पर्शियन अंपायर, इधर जो पर्शियन अंपायर था उसके बीच की लड़ाई थी। तो ये सब चीज़ें हैं। उसके बाद इन्होंने अपना हिस्ट्री का नॉलेज कैसे अटेन किया, जैसे कि मैंने कहा कि पहले तो कोई राइटर ही नहीं था, herodotus से पहले तो कोई ऐसा राइटर ही नहीं था जो चीज़ों को सिस्टमेटिक तरीके से लिखे। इनसे पहले तो माइथोलॉजी हुआ करती थी, ज़्यादातर माइथोलॉजिकल चीज़ें थी, जैसे ग्रीक माइथोलॉजी थी, रोमन माइथोलॉजी थी। ये लोग यहाँ पे क्या करते थे, अपने अपनी कहानियाँ जो थी उनको एक्सप्लेन करते थे। लेकिन अब क्या होता है, herodotus को चीज़ों को समझना था पूरे के पूरे, इधर ग्रीक अंपायर में क्या चल रहा था, पर्शियन अंपायर में क्या चल रहा था। तो इन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, यात्राएं करना शुरू कर दिया। और वो चीज़ें कहते हैं ना कि आप दुनिया को जानना चाहते हो तो या तो आप दुनिया भर की किताबें पढ़ लो या दुनिया भर में ट्रेवल कर लो। तो इन्होंने क्या किया, ट्रेवल किया चीज़ों को समझने के लिए, किसी भी जगह के जाके वहाँ के रूलर को समझना, वहाँ का रूलर जो है वो कैसे सत्ता में आया, उसकी क्या कहानी रही है, वहाँ कौन-कौन से बड़ी लड़ाइयाँ लड़ी गई हैं, वहाँ का समाज कैसा है, वहाँ पे औरतों की स्थिति कैसी है, वहाँ की ज्योग्राफी समय के साथ-साथ कैसे बदली है, इन सभी चीज़ों के बारे में उन्होंने लोगों से जानने की कोशिश करी। तो वहाँ पे लोग जो थे, चाहे वो किसी घटना के आई विटनेस रहे हों या फिर चीज़ों को उन्होंने वहाँ की जो माइथोलॉजी है या वहाँ पे किसी भी तरीके से रूल चलता था उसको उन्होंने थोड़ा बहुत अध्ययन किया। तो इसलिए ये इजिप्ट में गए, मेडिटेरियन से पैलेस्टाइन में गए, सीरिया, बेबीलोनिया, उसके बाद मैसिडोनिया के बाद ये ग्रीक पिलो में घूमे, पूरा का पूरा जो ग्रीक एम्पायर था यहाँ पे ये इस पूरे के पूरी जगहों पे यहाँ पे घूमते घूमते डेल्फी, थेल्स, एथेंस, इन सभी जगहों पे गए हैं। फाइनली लास्ट में जाके ये एथेंस में गए जो कि कैपिटल थी। तो यहाँ पे लोगों से ये मिलते थे और पर्सनल इंक्वायरी करते थे। अपनी इन जो इंक्वायरीज को, जो चीज़ें थी उसको ये क्या बोलते थे, ऑटोस्पीज। अब आप कहेंगे ऑटोस्पी तो क्या होता है, किसी का पोस्टमार्टम करते हैं तो उसके बाद जो रिजल्ट होते हैं उनको ऑटोस्पी बोलते हैं, लेकिन ये पर्सनल इंक्वायरीज को ऑटोस्पी, वहाँ से ही ये शब्द आया है। उसको ये कहते थे कि ये जो इन्होंने ज्ञान मिला है लोगों से, चीज़ों को जा जा के लोगों से, अलग-अलग लोगों से मिले, उनसे कुछ ना कुछ इनको मिलता था, कहानियाँ मिलती थी और उनसे इनको चीज़ों का नॉलेज होता था, उसी के आधार पे इन्होंने अपना इतिहास भी लिखा है। तो ये जो चीज़ें हैं जो लीजेंड्स बताते थे, अनुश्रुतियाँ होती थी, वहाँ पे जो पुरानी लड़ाइयाँ हुई हैं उनके बारे में लोग इनको कहानियाँ बताते थे, उससे इनकी रेपुटेशन भी बढ़ती है। रेपुटेशन क्यों बढ़ती है? क्योंकि जब ये एथेंस जाते हैं, लोगों को अलग-अलग जगहों की कहानियाँ बताते हैं कि उस साम्राज्य में ये हुआ, वहाँ पे ऐसा राजा रहा, वहाँ की इतनी बड़ी आर्मी है। लोगों को बड़ी दिलचस्पी आती थी कि यार ये गजब आदमी है जो हमको अलग-अलग जगह दुनिया भर में जा जाके आपको चीज़ों को ला के कहानियाँ बताता है। तो ये सब चीज़ें इनके अकाउंट्स में देखने को मिलती हैं, जिसकी वजह से ये खुद भी एक सेलिब्रिटी बन गए। क्योंकि उस समय कोई मीडिया तो हुआ करता नहीं था, न्यूज़पेपर से तो आप दुनिया भर की, देश दुनिया की चीज़ें जान नहीं सकते थे। जरिया क्या था? herodotus. herodotus इनको अपनी कहानियाँ बताते थे। तो 445 बीसी में इसीलिए, क्योंकि ये बहुत टैलेंटेड व्यक्ति थे, क्योंकि कहानियाँ बताते थे, लोग इनसे काफ़ी प्रभावित होते थे, अलग-अलग जगहों का इन्होंने भ्रमण किया था तो समझदार हो गए थे, इसीलिए इनको प्राइज़ भी दिया गया टेन टैलेंट का, दस लोगों को शामिल किया गया था, बहुत बड़ा इनाम था उस समय ग्रीस का, वो इनको इनाम मिला गया, तो काफ़ी इनकी रेपुटेशन हो गई। अब फिर इन्होंने किताब लिखी द histories, जो इनका मास्टरपीस है, जो इन्होंने लिखी थी लगभग लंबे समय तक जो ग्रेको पर्शियन वॉर चला उसके ऊपर इन्होंने ये पूरी की पूरी किताब लिखी है। अब इन्होंने तो एक ही किताब लिखी, लेकिन उसको अलग-अलग पार्ट में पढ़ा जाता है बाद में, लगभग इसको नौ किताबों में बांट दिया जाता है। नौ किताबों में पहली पांच जो किताबें हैं वो तो बैकग्राउंड बताती हैं कि ग्रेक, ग्रेको पर्शियन वॉर जो हुए उनके पीछे का बैकग्राउंड क्या रहा है, कारण क्या था कि ग्रीस का डेवलपमेंट कैसे हुआ, पर्शिया का डेवलपमेंट कैसे हुआ, वहाँ कौन-कौन से राजा आए, उनकी आर्मी कैसी है, वहाँ की जियोग्राफी कैसी है, दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट के कारण क्या थे, ये सब चीज़ें बताई। उसके बाद जो बुक सिक्स से लेकर नाइन है उसके अंदर पूरे के पूरे इवेंट्स बताए गए हैं कि जक्सीस, जो मैंने आपको शुरू में 300 वाली मूवी का पोस्टर दिखाया था ना, उसमें वो जक्सीस जो राजा है उसकी पूरी की पूरी ब्रूटैलिटी दिखाई है, कितनी बड़ी उसकी सेना है, किस तरीके से उन्होंने लड़ाइयाँ लड़ी हैं, उन छोटे-छोटे और बड़े जो बैटल्स हुए हैं उनके ऊपर बात करी है, जो ग्रीक विक्ट्रीज हुई हैं उनके ऊपर बात करी है कि कौन-कौन सी लड़ाइयों में ग्रीस ने इस पर्शियन एम्पायर को हराया है। तो ये सब कहानियाँ इसमें दिखाई हैं। उसके बाद उसके जो सिग्निफिकेंस हैं वो भी बताए हैं कि क्या इसके परिणाम क्या रहे इन लड़ाइयों के, कहाँ कहाँ पे कौन कैसे जियोग्राफी बदली, समाज कैसे बदला, ये सब चीज़ें बताई हैं।
अब बात आती है कि herodotus के सोर्सेज क्या थे। अब जैसे कि पहले भी मैं बता चुका हूं कि ये दुनिया भर में ट्रेवल करते थे, चीज़ों को समझते थे और उनके आधार पे चीज़ों का मतलब अपना इतिहास लिखते थे। इसीलिए कई बार इनके ऊपर सवाल उठते हैं कि इनके जो सोर्सेज हैं वो एक तरह से ऑथेंटिक हैं या नहीं, रिलायबल हैं या नहीं हैं। तो ये बात करते हैं अपनी ऑब्जर्वेशन पे, लोगों की कही हुई कहानियों पे और जो आई विटनेस रहे हैं उनके ऊपर और जो ओरल ट्रेडिशंस रहे हैं उनको ध्यान में रखते हुए अपने इतिहास को लिखते हैं। तो इस, इसीलिए कई लोग कहते हैं कि ये एक रिपोर्टर जैसे थे, रिपोर्टर थे, चीज़ों को जाके उस घटना के जगह पे जाते थे, घटनास्थल पे चीज़ों लोगों से पूछते थे कि भाई क्या क्या हुआ, किसने किसको मारा, किसने कहाँ पे क्या क्या किया, किसने क्या, यहाँ पे कौन लीड कर रहा था आर्मी को और किसकी गलती थी, किसका किसका पक्ष, लोगों का अपना अपना पक्ष जानते थे। उस तरीके से ये कहानी को लिखते थे। इसलिए इनको कहा जाता है कि एक एक्यूरेट रिपोर्टर थे जो चीज़ों को देख के उसके हिसाब से उनके ऑब्जर्वेशन के आधार पर लिखते थे चीज़ों को। लेकिन कई बार लोग कहते हैं, इनको क्रिटिक क्रिटिसाइज भी करते हैं इस चीज़ के लिए कि जो इन्होंने बातें सुनी हैं क्या वो तथ्य सही हैं या गलत हैं, इसके ऊपर हम क्या टिप्पणी करें। जो वो ऑब्जर्वेशन किसी आदमी से, किसी आई विटनेस से सुनी हो तो वो व्यक्ति मान लो पर्शिया का है तो वो पर्शिया का एंगल रखेगा, वो ग्रीस का है तो वो ग्रीस का एंगल रखेगा, और खुद herodotus ग्रीस के थे तो इनके ऊपर ये आरोप लगता है कि ये तो पूरा का पूरा नैरेटिव ही इस तरीके से सेट करना चाहते थे कि ग्रीस सही था और उधर जो पर्शिया जो था वो एक बारबेरियन किंगडम था, वो एक इविल एम्पायर था। ये चीज़ें थी। उसके ऊपर कई बार ये भी सवाल उठते हैं कि क्योंकि ये कभी आर्मी में रहे नहीं, आर्मी का इनको कोई एक्सपीरियंस नहीं था, चीज़ों को इन्होंने किस तरीके से ऑब्जर्व किया, तो ये किस तरीके से चीज़ों को वॉरफेयर एक्सपीरियंस जब इनको नहीं था तो वो किस तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं। जब कहानियों में आप देखते हैं कि किस किस तरीके से इन्होंने ग्लोरीफाई किया है वॉर को और किस तरीके से चीज़ों को दिखाया है, कई बार ऐसी कहानियाँ लगती हैं कि उन पर भरोसा नहीं किया जा सकता, वो भरोसा नहीं किया जा सकता है। तो इसलिए सवाल भी उठते हैं कि herodotus ने जो कहानियाँ लिखी, जो मेथड है इनके, वो ट्रस्टवर्दी हैं या नहीं हैं। उसके अलावा इतिहास में आपको पता है कि क्रोनोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, किसी भी घटना का कौन से क्रम में कब हुई, कि कहाँ पे पहले कौन सी घटना हुई, उसके बाद कौन सी हुई, उसके बाद कौन सी हुई, ये घटनाओं का ऑर्डर बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो वो इंपॉर्टेंट ऑर्डर जो है वो भी इन्होंने कई बार क्या है उसको अवॉइड कर दिया, उसके ऊपर इन्होंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया कि चीज़ों को बहुत ही क्रमबद्ध तरीके से समझाया जाए। और कई बार इन्होंने चीज़ों को अपने ही कैलेंडर के हिसाब से दे दिया, जो पुराना कैलेंडर था उसके हिसाब से नहीं, अपने ही हिसाब से उस महीने में ये हुआ, उस महीने में ये हुआ, और वो चीज़ों कई बार लोगों को समझ में भी नहीं आती कि कब कौन सी चीज़ें हुई, वो ऐसी मैशअप हो जाता है चीज़ों का कि वो एक्सप्लेन करने में और समझने में कई बार उसमें दिक्कत आती है। दूसरी बात मैंने कहा कि जैसे कि आप 300 मूवी देखेंगे उसमें आपको अलग-अलग ऐसी ऐसी कहानियाँ दिखेंगी जो लगेंगी कि ये पचती नहीं है बात।
आप साइंटिफिकली उनको करेक्ट नहीं मान सकते। आप माइथोलॉजी में वैसी कहानियाँ लिखें तो आप कहेंगे कि ठीक है माइथोलॉजी है, इसमें तो देवी देवताओं की इनकी कहानियाँ होती हैं तो हम उसको मान लेते हैं, सुन लेते हैं। लेकिन हिस्ट्री में जो कि एक साइंटिफिक तरीका होता है किसी भी घटना को समझने का, पास्ट को जानने का, उसमें अगर आपको ऐसी कहानियाँ मिल जाएँ जो कि साइंटिफिकली करेक्ट नहीं हो सकती तो वो आपको ऐसा लगेगा कि ये कैसे लिख दिया, इसको फादर ऑफ हिस्ट्री कैसे कहा जा सकता है। तो इसीलिए कई क्रिटिक इनको फादर ऑफ लाइज भी कह देते हैं, कहते हैं कि वो इतिहास के पिता नहीं हैं, झूठ के पिता हैं। उन्होंने जो कहानियाँ लिखी हैं वो सही नहीं है, वो तथ्यात्मक नहीं है, उन पर बिलीव नहीं किया जा सकता। उसके बाद एक बात है कि देखिए, कभी भी आप इतिहास पढ़ते हैं तो वो इतिहास किस ऑथर ने लिखा है, वो कहाँ का है, उसका नैरेटिव क्या है, उसका खुद का सेल्फ मोटिवेशन क्या है, इंटरेस्ट क्या है, पॉलिटिकल वो किसी तरीके किस की तरफ झुका हुआ है, ये कई बार बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है चीज़ें। कई बार बहुत सारे ऐसे हिस्टोरियन भी होते हैं जो न्यूट्रल हैं, चीज़ों को एक किसी की भी साइड से नहीं देखते, अनबायस तरीके से लिखते हैं। लेकिन बहुत बार ऐसे हिस्टोरियन आपको देखने को मिलते हैं जो कि चीज़ों को अपने तरीके से लिखते हैं। आप जैसे मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ते हैं तो आप इंडियन हिस्टोरियंस की जो किताबें पढ़ते हैं वो अलग आपको पॉइंट ऑफ व्यू दिखाएंगी, और अगर आप ब्रिटिश हिस्टोरियंस की चीज़ें पढ़ोगे तो आपको अलग पॉइंट ऑफ व्यू दिखेंगी। तो वो नैरेटिव बेस्ड हिस्ट्री हो जाती है कई बार। तो नैरेटिव बेस्ड हिस्ट्री होने की वजह से भी इनको क्रिटिसाइज़ किया जाता है कि ये हमेशा अपना नैरेटिव सेट करने के लिए ग्रीक को, ग्रीस को ज़्यादा बेहतर बताना चाहते थे, पर्शिया को हमेशा नेगेटिवली पेंट करना चाहते थे। इस तरीके से इन्होंने किया है चीज़ें, ये बात है। अब ये है कि ये एक बहुत ही अच्छे स्टोरी टेलर थे, चीज़ों को बहुत ही स्टोरी को इस तरीके से लिखते थे कि लोगों को काफ़ी पसंद आती थी, इसीलिए इनको फादर ऑफ हिस्ट्री का टाइटल भी दिया जाता है। सिस्टमेटिक तरीके से इन्होंने लिखा, उसका इनको क्रेडिट मिलना भी चाहिए। लेकिन सिर्फ ये कह, कहना कि ये पूरी तरीके से हिस्टोरियन एक साइंटिफिक हिस्टोरियन थे तो ये गलत होगा। ये पहले हिस्टोरियन थे, ये बात ठीक है, लेकिन बायस थे, कुछ चीज़ों में इनका क्रिटिसिज्म होता है। लेकिन बात इंपॉर्टेंट ये है कि इनकी लिगेसी वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इन्होंने लोगों को तरीका बताया कि हमें अपने पास्ट को किस तरह से अध्ययन करना चाहिए, कि उनका, उनकी जियोग्राफी पढ़नी है, उसका बैकग्राउंड समझना है, उसके इवेंट जो कोर्स ऑफ इवेंट है उनको समझना है, उसके परिणाम को समझना है, वहाँ के समाज को समझना है। इतिहास के सभी एंगल्स को इन्होंने लोगों के सामने ला के रख दिया कि कोई भी व्यक्ति उस तरह से लिखता नहीं था। तो इसलिए इनकी जो विरासत है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और उस विरासत को आगे बढ़ाया एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्टोरियन जिनको फादर ऑफ साइंटिफिक हिस्ट्री कहा जाता है, वो हैं थुक्लीडीडियस। थुक्लीडियस जो हैं, इनको मैं सही से प्रोनाउंस कर रहा हूँ क्या, थुक्लीडीडियस जो हैं, ये जो हैं इन, इन ये इनके बाद के हिस्टोरियन हैं। इन्होंने चीज़ों को सीखा, herodotus से सीखा, और इनके बाद इन्होंने बहुत गजब तरीके से हिस्ट्री लिखी। इन्होंने चीज़ों के हर एक इवेंट के पीछे का बैकग्राउंड बताया, बैकग्राउंड के बाद उसका कोर्स ऑफ इवेंट के बाद उसका तरीका बताया, और बहुत ही अनबायस तरीके से और क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में जिस तरीके से हिस्ट्री को लिखा जाना चाहिए उस तरीके से थुक्लीडियस को थुकलीडिडीज जो हैं उन्होंने हिस्ट्री को लिखा, इसीलिए इनको फादर ऑफ साइंटिफिक हिस्ट्री कहा जाता है। कुछ लोग तो इनको फादर ऑफ हिस्ट्री कह देते हैं, कहते हैं कि herodotus नहीं थे, सच्चे मायनों में थुकलीडिडीज थे। तो ये बहुत सही हिस्टोरियन थे, लेकिन इनको विरासत में herodotus का इतिहास मिला और इनको herodotus ने जो चीज़ें सिखाई उसका भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है। इसलिए herodotus का जो कंट्रीब्यूशन है उसको भी नहीं भूलना चाहिए। ये तो आज भी आप दावा नहीं कर सकते कि हर एक हिस्टोरियन जो है वो अनबायस्ड है और पूरी तरीके से न्यूट्रल तरीके से चीज़ों को और प्योर एंगल रखता है, सच्चा इतिहास लिखता है, कहीं भी उसमें कोई चूक नहीं है, ऐसा तो कोई अभी भी दावा नहीं कर सकता। लेकिन फिर भी इनके ऊपर सवाल उठते हैं, वो एक अलग बात है। तो ये बहुत ही मशहूर हिस्टोरियन थे ग्रीक एम्पायर के दोनों ही। उसके बाद इनकी डेथ के ऊपर बात करते हैं। डेथ के ऊपर काफ़ी सारे अलग अलग डिबेट्स हैं। कुछ लोग कहते हैं कि ये जब ये पेनिल ये पेलोलोपियन जो वॉर जो ख़त्म हुआ था उसके बाद एथेंस में एक वापस एथेंस आ गए थे और उस समय प्लेग आया था, एक बहुत बड़ा प्लेग आया था, काफ़ी लोग मारे गए थे और उस प्लेग के दौरान इनकी डेथ हो गई। कुछ लोगों का ये मानना है। कुछ लोग ये कहते हैं कि मैसिडोनिया आ गए थे, यहाँ पे कोर्ट में आ गए थे, जो राजा का दरबार था वहाँ पे आ गए थे। राजा का दरबार क्या उस समय तो अलग ही तरीके की डेमोक्रेसी हुआ करती थी, उसको समझेंगे तो अलग बात है। वहाँ पे मतलब आज की डेमोक्रेसी से तुलना मत कीजिएगा, पहले के तरीके से राजा महाराज भी होते थे, वहाँ पे कोर्ट भी हुआ करता था, सिस्टम था, जैसे मैंने सोक्रेटिस में आपको बताया था वो सिस्टम था। तो फिर बोलते हैं कि थ्यूरियम में इनकी डेथ हो गई थी। लेकिन बात यह है कि लगभग 430 बीसी के अराउंड लगभग 60 साल से कम उम्र में ही इनकी डेथ हो गई थी और वहाँ पे जाके इन्होंने इनकी जो किताब है हिस्ट्रीज़ उसका भी समापन हो जाता है, जिसको आगे चल के लोगों ने मतलब अभी भी ये जो वर्क है इनका सुरक्षित है, तो उसको आप अलग से पढ़ना चाहें तो आपको वो ऐसे तो इजीली अवेलेबल नहीं होगा, लेकिन आप पढ़ सकते हैं बहुत सारी चीज़ें जिस तरीके से इन्होंने लिखी हैं, उनका नैरेटिव उनको समझने के लिए, उनका इतिहास लिखने का जो मेथड है उसको और बेहतर तरीके से समझने के लिए। तो ये थे herodotus, जिनको फादर ऑफ हिस्ट्री कहा जाता है। होपफुली चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हुई होंगी। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को आप लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आने वाले वीडियोस को देखने के लिए। साथ ही चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए आप ये सर्च कर सकते हैं, Success Plus Academy का जो Telegram लिंक है उस पर आप जाके डिस्क्रिप्शन में भी आपको दिया होगा, वो भी ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ की अपडेट मिलती रहे। साथ ही साथ इन वीडियोज़ की जो पीडीएफ है वो भी वहाँ पर मिलती रहेगी। So thank you so much for watching this video. Have a good day. See you next lecture.